कक्षा ग्यारह, जीव विज्ञान में अध्याय तीन, वनस्पति जगत में वर्गीकरण की पद्धति, पादप जगत का वर्गीकरण, शैवाल विज्ञान और शैवालों के लक्षण के विषय में अध्ययन करेंगे। अब यहाँ आपको बता दें कि एनसीईआरटी के बुक में अध्याय तीन में सबसे पहले क्या दिया है, वर्गीकरण की पद्धति दिया है। इसलिए हम लोग यहाँ पर पादप जगत के वर्गीकरण की पद्धतियों के बारे में अध्ययन करेंगे। वैसे चैप्टर का नाम क्या है? अध्याय तीन, वनस्पति जगत। परंतु प्रारंभ में वर्गीकरण की पद्धति के बारे में होने के कारण इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। अब देखिए अध्याय तीन क्या है, वनस्पति जगत, लेसन थ्री, प्लांट किंगडम। तो सबसे पहले हमें देख लें कि वनस्पति या पौधों के लक्षण क्या हैं। तो पौधों के मेन लक्षण क्या हैं कि प्लांट सेल में कोशिका भित्ति पाई जाती है, सेलवाल, जो मुख्य रूप से सेलुलोज की बनी होती है। और दूसरा मेन लक्षण पादपों या पौधों का क्या है कि पादपों में हरित लवक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। और क्लोरोप्लास्ट पाए जाने के कारण सभी पौधे क्या होते हैं, लगभग सभी पौधे स्वपोषी होते हैं। और ये प्रकाश संश्लेषण अथवा फोटोसिंथेसिस द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ये पौधों की विशेषता है। प्लांट सेल में रिक्तिका पाई जाती है। प्लांट सेल में या पौधा पादप जगत में जो भोजन है वो मुख्य रूप से मंड या स्टार्च के रूप में संग्रहित होता है। और जंतु जगत में भोजन मुख्य रूप से किसमें, ग्लाइकोजन के रूप में। तो पादपों का लक्षण में ये भी है कि पौधों में जो भोजन है वो मुख्य रूप से मंड या स्टार्च के रूप में संग्रहित होता है। पौधे प्राय स्थिर भी होते हैं, गतिशीलता कम पाई जाती है। इनमें जड़, तना, पत्तियां, शाखाएं ये सब पाई जाती हैं। तो यहाँ इस चैप्टर में हम मुख्य रूप से प्रारंभ में वर्गीकरण की पद्धति, सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के बारे में चर्चा करेंगे। तो ध्यान दीजिए कि जीवधारियों के वर्गीकरण की अनेक पद्धतियां हैं। प्रारंभ से ही वैज्ञानिकों ने जीवधारियों के अध्ययन को सरल बनाने के लिए, जिससे कि उनका अध्ययन सुगमतापूर्वक हो सके, वर्गीकरण करने का प्रयास किया। तो यहाँ पर जीवधारियों के वर्गीकरण की मुख्य पद्धतियों के बारे में दिया गया है। तो एक पद्धति है, पहला कृत्रिम पद्धति, आर्टिफिशियल सिस्टम। ये प्राचीन पद्धति है, ध्यान दीजिए क्या है, कृत्रिम पद्धति, आर्टिफिशियल सिस्टम। इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनके रंग, रूप, आकार, साइज, आकृति, शेप, वासस्थान मीन्स कहाँ पे वो रहते हैं, हैबिटेट, और उपयोगिता के आधार पर किया जाता है। कृत्रिम पद्धति में क्या है कि जीवधारियों का जो वर्गीकरण है उसका रंग, प्रारंभ में जब कोई व्यक्ति किसी जंतु या पौधे को देखता है तो उस पर उसका ध्यान उसके रंग पे ही जाता है, रंग पे, आकार पे, इस पर ध्यान पहले जाता है। तो शुरू में वैज्ञानिकों ने जो वर्गीकरण किया पौधों का, उसके किस आधार पर किया? रंग के आधार पर, लाल, नीला, पीला जो भी है, उसका आकार कैसा है, शाख है, झाड़ी अथवा वृक्ष है, उसकी आकृति कैसी है, उसका आवास स्थान कैसा है, जलीय है, स्थलीय है, मरुस्थलीय है। तो शुरू शुरू में वैज्ञानिकों ने क्या किया था? उसके रंग के आधार पे, उसके आकार, आकार में शाख अगर एक मीटर या उससे कम है तो शाख हुआ, हर्ब एक मीटर से तीन मीटर के बीच में तो क्या हुआ? झाड़ी, श्रब हुआ। और तीन मीटर से अगर पौधा बड़ा है तो क्या कहते हैं उसको? हम वृक्ष या ट्री कहते हैं। तो हो गया उसके आकार के आधार पर। आकृति अलग अलग तरह का होता है। वासस्थान मीन्स हैबिटेट, जलीय मीन्स एक्वेटिक है, स्थलीय टेरेस्ट्रियल है, अथवा कहाँ पाया जाता है? मरुस्थल में पाया जाता है, समुद्र में पाया जाता है। तो वासस्थान के आधार पर भी क्या किया गया? जीवधारियों का वर्गीकरण किया कि जलीय जीव हैं, ये स्थलीय हैं, ये हवा में उड़ते हैं। इस प्रकार से कृत्रिम पद्धति में क्या करते हैं हम? इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनके रंग, रूप, आकार, आकृति, वासस्थान एवं उपयोगिता के आधार पर किया जाता है। यह वर्गीकरण जीवधारियों के कायिक माने शारीरिक एवं लैंगिक गुणों पर आधारित थी। जैसे कोई जलीय पौधा है, कोई स्थलीय है, कोई मरुस्थलीय है आदि, या कोई पौधा शाकीय है अथवा झाड़ी है अथवा वृक्ष है। दूसरी पद्धति है प्राकृतिक पद्धति, इसे कहते हैं नेचुरल सिस्टम। तो प्राकृतिक पद्धति कृत्रिम पद्धति से थोड़ा एडवांस है। इसमें क्या है, जो जीवधारियों का जो वर्गीकरण, विशेष रूप से पौधों का जो वर्गीकरण है, वह उस इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनकी प्राकृतिक संरचना मीन्स स्ट्रक्चर कैसा है, शरीर की एनाटॉमी, शरीर की क्या है, जीवधारियों को या पौधों को क्या कहेंगे, जब उसको काट करके उसका अध्ययन करेंगे तो उसके शरीर के भीतरी अंगों के बारे में जानकारी प्राप्त होगा, उसे कहते हैं शारीरिकी। कार्यकी फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी क्या चीज़ है? जीवधारियों के शरीर में होने वाली जैविक क्रियाओं का अध्ययन फिजियोलॉजी या कार्यकी में किया जाता है। भ्रूण विज्ञान एम्ब्रियोलॉजी, तो भ्रूण विज्ञान में क्या है कि जाइगोट युग्मनज से शिशु बनने तक की अवस्था क्या कहलाती है? भ्रूण कहलाती है। भ्रूण विज्ञान एम्ब्रियोलॉजी। तो जब वर्गीकरण क्या करते हैं हम, इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनकी प्राकृतिक संरचना, शारीरिकी, कार्यकी, फिजियोलॉजी, भ्रूण विज्ञान, एम्ब्रियोलॉजी आदि अनेक लक्षणों के आधार पर किया जाता है। प्राकृतिक वर्गीकरण पद्धति को पुष्पी पादों के संदर्भ में ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि जो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है, इस पद्धति को फ्लावरिंग प्लांट, पुष्पी पादपों के संदर्भ में किसने प्रस्तुत किया था? जॉर्ज बेंथम और जोसेफ डाल्टन हुकर ने प्रस्तुत किया था। तो बच्चे अभी इंटर में पहले तो था, लेकिन अब बीएससी में जाके पढ़ेंगे बेंथम एंड हुकर का वर्गीकरण। ये क्या है? बेंथम और हुकर का जो वर्गीकरण है वो प्राकृतिक पद्धति पर आधारित है, उसे कहते हैं नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। इसके बाद इससे ज़्यादा एडवांस तरीका आया जीवधारी वर्गीकरण का, वो क्या है? जात वृत्तीय पद्धति, फाइलोजेनेटिक सिस्टम। तो जातवृत्तीय क्या है? ये है जीवधारियों के विकासीय संबंध पर आधारित होता है कि किस तरह से सरल रचना वाले जीवधारियों से क्रमशः क्या हुआ, जटिल रचना वाले जीवधारियों का विकास हुआ। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जीवधारियों के विकासीय संबंध पर आधारित वर्गीकरण की पद्धति को जातवृत्तीय वर्गीकरण पद्धति कहते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जीवधारियों के विकासीय संबंध, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप अर्थात फाइलोजेनी, अर्थात किस प्रकार से सरल रचना वाले जीवधारियों से क्रमिक परिवर्तन द्वारा क्या हुआ, जटिल रचना वाले जीवधारियों का विकास हुआ, इसे कहते हैं विकासीय संबंध। तो जीवधारियों के विकासीय संबंध पर आधारित वर्गीकरण की पद्धति को जातवृत्तीय वर्गीकरण पद्धति कहते हैं। अगला है चौथा, संख्यात्मक वर्गीकी। ये नई पद्धति है, संख्यात्मक वर्गीकी, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी। ये वर्गीकरण की क्या है, नई पद्धति है। इस पद्धति में जीवधारियों के सभी गुणों को एक नंबर दिया जाता है। ध्यान दीजिए, संख्यात्मक वर्गीकरण पद्धति में क्या करते हैं, जीवधारी के जो सभी गुण हैं, उसकी लंबाई, पुष्प का रंग, पौधे का आकार, गुणसूत्रों की संख्या, तो जितने भी गुण हैं उसके, उसको क्या करते हैं, इस पद्धति में जीवधारी के सभी गुणों को एक नंबर तथा उसका कोड दिया जाता है। इसे क्या करते हैं, कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस किया जाता है। किसको? संख्यात्मक वर्गीकरण में क्या करते हैं, इस पद्धति में जीवधारियों के सभी गुणों, रंग, रूप, आकार, आवास, कोशिकीय संरचना, जो भी गुण हैं, को एक नंबर तथा कोड दिया जाता है और इसे कंप्यूटर द्वारा क्या करते हैं, प्रोसेस समीक्षा किया जाता है। तो इससे जीवधारियों के वर्गीकरण के आधार पर ये पता लग जाता है कि वास्तव में वह जीवधारी किस समूह या वर्ग का हो सकता है।
नेक्स्ट है कोशिका वर्गीकी, इसे कहते हैं साइटोटेक्सोनॉमी। तो कोशिका वर्गीकी में क्या चीज़ है? मुख्य रूप से इसमें इस पद्धति में जीवधारियों के कोशिका विज्ञानी में साइटोलॉजिकल सूचनाओं, तो साइटोलॉजिकल सूचनाएं किसमें संग्रहित होती हैं? गुणसूत्रों में, डीएनए में। इस पद्धति में जीवधारियों के कोशिका विज्ञानी साइटोलॉजिकल सूचनाओं जैसे गुणसूत्रों, क्रोमोसोम की संख्या, संरचना, व्यवहार आदि के आधार पर जीवधारियों का वर्गीकरण किया जाता है। क्योंकि गुणसूत्रों की संख्या और उसकी संरचना किसी जीवधारी का मुख्य लक्षण है। तो सभी जीवधारियों में क्या होता है? जो गुणसूत्र होते हैं केंद्रक में, गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? गुणसूत्र कोशिका के केंद्रक में पाए जाते हैं। और गुणसूत्र मुख्य रूप से बने होते हैं डीएनए के और प्रोटीन के। तो डीएनए में आनुवंशिक सूचनाएँ संग्रहित होती हैं। तो इससे क्या होता है, इससे पता लग, और प्रत्येक जीवधारी में जो गुणसूत्रों की रचना है वो क्या होती है, अलग अलग प्रकार की होती है। और एक ही जात के जीवधारी में लगभग एक समान होती है, लेकिन जो गुणसूत्रों की संरचना है वह दूसरे जीवधारियों से भिन्न होती है। अर्थात दूसरे जात के जीवधारियों से क्या होगा, गुणसूत्र रचना भिन्न होगी। और एक जात के जीवधारियों में गुणसूत्र रचना क्या होती है, लगभग एक समान होती है। इसके आधार पर जो वर्गीकरण की पद्धति है उसे कहते हैं कोशिका वर्गीकी, साइटोटेक्सोनॉमी। नेक्स्ट है रसायन वर्गीकी, केमोटेक्सोनॉमी। तो ध्यान दीजिए कि सभी जीवधारियों का जो शरीर है उसमें अनेक प्रकार की जैविक क्रियाएं होती हैं, अनेक प्रकार के रासायनिक पदार्थ पाए जाते हैं। तो देखा गया कि विभिन्न समूहों में, विभिन्न जातियों में की क्या होती है, रासायनिक संरचना थोड़ा अलग होती है। तो इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनकी रासायनिक संरचना, संगठन मीन्स केमिकल कंपोजिशन, डीएनए अनुक्रम माने गुणसूत्र में डीएनए पाया जाता है, तो डीएनए अनुक्रम मीन्स सीक्वेंस, प्रोटीन एवं एंजाइम की रासायनिक प्रकृति के आधार पर करते हैं। क्योंकि एक जात के जीवधारियों में डीएनए अनुक्रम, प्रोटीन एवं एंजाइम एक समान होते हैं और दूसरे जात के जीवधारियों में क्या होता है, उनका डीएनए अनुक्रम, प्रोटीन, एंजाइम क्या होते, थोड़ा भिन्न होते हैं। तो रासायनिक वर्गीकरण में क्या करते हैं, इस पद्धति में जीवधारियों का वर्गीकरण उनकी रासायनिक संगठन, केमिकल कंपोजिशन, डीएनए अनुक्रम, प्रोटीन एवं एंजाइम की रासायनिक प्रकृति के आधार पर करते हैं। किसमें? रसायन वर्गीकरण में। आगे हम पढ़ेंगे कि पादप जगत का संक्षेप में वर्गीकरण पढ़ेंगे।
क्योंकि यहाँ पर इंटर कोर्स में एनसीईआरटी विशेष रूप से पादप जगत में शैवाल, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म मीन्स अनावृतबीजी और एंजियोस्पर्म आवृतबीजी के बारे में विस्तार से अध्ययन किया गया है। मुख्य रूप से पादप जगत में पाँच वर्गों के बारे में अध्ययन किया गया है। ठीक, इसमें शैवाल, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के बारे में। यहाँ पर हम संक्षेप में पादप जगत के वर्गीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, किंगडम प्लांटी मीन्स पादप जगत। तो पादप जगत को उसके आकारकी के आधार पर, संरचना के आधार पर दो जगत उपजगत में बांटा गया है। सब किंगडम मीन्स उपजगत में बांटा गया है। पौधों का एक समूह क्या कहलाता है? थैलोफाइटा, और दूसरा समूह कहलाता है एम्ब्रियोफाइटा। एक थैलोफाइटा जिसमें शरीर का सुकाय के रूप में होता है, अर्थात थैलोफाइटा के सदस्यों में जड़, तना और पत्ती नहीं पाई जाती, या शरीर जो है जड़, तना और पत्ती में भिन्न डिफरेंस नहीं होता, एक ही संरचना पाई जाती है, अर्थात इसमें जड़, तना, पत्ती अलग अलग नहीं होता। तो होते हैं थैलोफाइटा। क्या है? प्लांट विदाउट एम्ब्रियो, इसमें भ्रूण का भी विकास नहीं होता। और दूसरा समूह क्या? एम्ब्रियोफाइटा, अर्थात इसमें क्या होता है? जड़, तना और पत्तियाँ पाई जाती हैं और इसमें भ्रूण का विकास होता है, प्लांट विथ एम्ब्रियो। तो थैलोफाइटा में पौधे में भ्रूण नहीं पाया जाता और एम्ब्रियोफाइटा में क्या होता है? पौधे में भ्रूण पाया जाता है। अब जो थैलोफाइटा में ध्यान दीजिए, पहले थैलोफाइटा में कवक भी था, शैवाल और कवकों को थैलोफाइटा उपजगत में रखा गया था, लेकिन अब कवकों का अलग जगत है, फंजाई और एल्गी को पौधों के साथ रखा गया है। तो इसमें क्या है, थैलोफाइटा में अब एक ही डिवीजन है, प्रभाग है, वो है एल्गी। और एनसीईआरटी के बुक में एल्गी को तीन संघों में बांटा गया है। पहला है इसमें क्लोरोफाइसी, जिसमें हरे शैवालों को रखा गया है, फियोफाइसी जिसमें भूरे शैवालों को रखा गया है, और रोडोफाइसी में क्या किया गया है, रोडोफाइसी में लाल शैवालों को रखा गया है। तो यहाँ देखिए, एल्गी माने शैवाल को तीन संघों में बांटा गया है, किसमें? क्लोरोफाइसी हरे शैवाल, फियोफाइसी भूरे शैवाल, रोडोफाइसी लाल शैवाल। इसके बारे में हम आगे विस्तार से अध्ययन करेंगे। और यहाँ पर एम्ब्रियोफाइटा को, जिसमें भ्रूण का विकास होता है, मुख्य रूप से दो शाखाओं में बांटा गया, किसमें? ब्रायोफाइटा में और ट्रेकियोफाइटा में। अभी इसको विस्तार से और आगे बताएँगे। तो ब्रायोफाइटा में किसको रखा गया है?
ऐसे जीवधारी रखा गया जिसमें वास्तविक जड़, तना और पत्तियाँ नहीं पाई जाती। ब्रायोफाइटा के सदस्यों में वास्तविक जड़, तना और पत्तियाँ नहीं पाई जाती और इसमें वैस्कुलर टिश्यू माने संवहन ऊतक जैसे जाइलम और फ्लोएम नहीं पाई जाती। किसमें? ब्रायोफाइटा में वास्तविक जड़, तना और पत्तियाँ नहीं पाई जाती और संवहन ऊतक वैस्कुलर टिश्यू नहीं पाए जाते, परंतु भ्रूण का विकास होता है। तभी तो इसको अब क्या रखे हैं, एम्ब्रियोफाइटा में रखे हैं, प्लांट विथ एम्ब्रियो। आगे है दूसरा ट्रेकियोफाइटा। तो पहले हम देखें यहाँ पे कि ब्रायोफाइटा में क्या है, मुख्य रूप से तीन क्लास, क्लास या वर्ग है। पहला क्या है, हिपैटिसी, इसे कहते हैं लीवरवर्ट। इनका आकार लीवर की तरह से होता है। इसमें आता है रिक्सिया, मर्केंसिया, ये सब बच्चे आगे पढ़ेंगे। लीवरवर्ट में क्या आता है, रिक्सिया और मर्केंसिया आता है, आगे पढ़ेंगे। एंथोसिरोटी, इसे कहते हैं हार्डवर्ट, इसमें आता है एंथोसिरास, स्फैगनम, किसमें आता है, एंथोसिरोटी में आता है। और तीसरा मसाई, इसमें आता है मास फ्यूनेरिया। तो ब्रायोफाइटा के तीन क्लास हैं, हेपेटिसी, एंथोसिरोटी एंड मसाई मास। इसमें लीवरवर्ट को रखा गया है हेपेटिसी में, एंथोसिरोटी में हार्डवर्ट को और मसाई में मांस पौधे को। मांस पौधा सब बच्चे देखे भी होंगे कि घर के आसपास जहाँ पानी ज़्यादा गिरता है वहाँ पर मखमल के समान रचना पाई जाती है, वही मांस का पौधा है। तो मांस के पौधे को ऐसे में बना के थोड़ा बता दूँ कि मांस के पौधे जहाँ पे पेड़ पौधा जहाँ पानी ज़्यादा गिरता है ऐसे ऐसे रचना पाई जाती है, बहुत सारे पौधे ऐसे ऐसे पाए जाते हैं। और फिर जब ऐसे बहुत सारा पौधा हो जाता है तो क्या बन जाता है, मखमल की तरह से हो जाता है। तो ये जो पौधे पाए गए इसे कहते हैं बांस का पौधा, ठीक ना, ये सब हैं ऐसे। आगे है दूसरा जो संघ है वह है ट्रैकियोफाइटा। ट्रैकियोफाइटा मांस क्या हुआ, जिसमें क्या होता है, वैस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं। वैस्कुलर टिश्यू मीन्स क्या हुआ, जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, तो उसको रखा गया ट्रैकियोफाइटा में। तो यहाँ दो हो गया एम्ब्रियोफाइटा में, एक ब्रायोफाइटा दूसरा ट्रैकियोफाइटा। ट्रैकियोफाइटा को मुख्य रूप से दो समूह में बांटा गया है, एक है टेरिडोफाइटा, ठीक ना, टेरिडोफाइट्स, और दूसरा है स्पर्मेटोफाइट। तो टेरिडोफाइट में क्या होता है, सीड एब्सेंट, इसमें बीज नहीं बनते। और स्पर्मेटोफाइटा में क्या होता है, सीड बने बीज बनता है, जिसमें सीड नहीं बनते उसे किस में रखा गया है, टेरिडोफाइट। अर्थात टेरिडोफाइट सब बच्चों ने फर्न को देखा होगा। तो फर्न शादी ब्याह आदि में जो पौधे नीम की पत्ती के समान होते हैं वो चीज़ फर्न है। इसके बारे में भी आगे हम अध्ययन करेंगे, टेरिडोफाइट के बारे में, फर्न के बारे में। ये हरे रंग के छोटे छोटे पौधे जो कुएं आदि में या दलदली भूमि में या पानी में पाए जाते हैं। तो वो जो फर्न होता है इसको टेरिडोफाइटा में रखा है, इसमें पुष्प नहीं बनते। इसे चार उपसंघों में बांटा गया है। पहला क्या है, साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा और टेरोप्सिडा। इसके बारे में बस बच्चे विस्तार से अगली कक्षा में अध्ययन करेंगे। किसके बारे में? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्फिनोप्सिडा और टेरोप्सिडा के बारे में। आगे जो स्पर्मेटोफाइट्स हैं, जिसे हम कहते हैं सीड प्लांट, इसमें बीज का निर्माण होता है, ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है, देखिए ऐसे करके आया है यहाँ पे, अनावृत बीजी, दो क्लास हैं, इसे कहते हैं जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म माने अनावृत बीजी, इसके बीज के ऊपर आवरण नहीं पाया जाता। अनावृत बीजी या जिम्नोस्पर्म के पौधों में बीज के ऊपर फल नहीं होता, अर्थात बीज के ऊपर फलभित्त नहीं होती, इसलिए इसके बीज क्या कहते हैं? नेकेड सीड, नंगे बीज, ठीक ना। जैसे साइकस में, चीड़ में, देवदार, ये सब किसमें आते हैं? जिम्नोस्पर्म में आते हैं। साइकस, पाइनस माने चीड़, ये सब किसमें आते हैं? जिम्नोस्पर्म में आते हैं। और एंजियोस्पर्म में क्या होता है? बीज के चारों ओर फल पाया जाता है, फलभित्ति भी पाई जाती है। तो सीड फाउंड इन फ्रूट किसमें? एंजियोस्पर्म में। जिम्नोस्पर्म में सीड नेकेड होते हैं क्योंकि फलभित्ति और फल नहीं पाया जाता। इसमें क्या होते हैं? फल के चारों ओर फलभित्ति और फल पाया जाता है। इसे कहते हैं आवृत बीजी। जैसे आम, पीपल, बरगद, गेहूं, चना, मटर, उर्द, ये सब क्या हैं? आवृत बीजी पौधे हैं। अब आवृत बीजी भी दो प्रकार के हुए, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री। तो एक बीजपत्री में आता क्या है? गेहूं, धान, मक्का, दूब, ब्यास क्या है? एक बीजपत्री है। अर्थात जिस बीज को पानी भिगोइए आप अगर गेहूं को, उसको फोड़िए, उसके दो पार्ट नहीं मिलेंगे, तो हो गया एक बीजपत्री, मोनोकाट। और उसको अगर पानी में भिगो के और फोड़िए, उसको दो बीजपत्र मिलेंगे। जैसे चना है, मटर है, मूंगफली है, तो मूंगफली, चना, मटर को क्या करिए, पानी भिगोइए और फोड़िए, तो उसके क्या होंगे? दो पार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा बता दें, जैसे गेहूं है मान लीजिए, तो गेहूं के बीज को अगर आप पानी भिगोते हैं और फोड़िए तो दो पार्ट नहीं बनेगा, लेकिन अभी चना को पानी भिगोइए और भिगो के फोड़िए तो दो पार्ट बन जाएंगे। ये दोनों क्या हुए? बीजपत्र हैं। ये क्या है? ये, ये बीजपत्र हुआ। तो चने में, मटर में, मूंगफली में क्या होते हैं? बीजपत्र पाए, दो बीजपत्र पाए जाते हैं, तो हो गया दो बीजपत्री। और गेहूं में, धान में, मक्का में एक ही बीजपत्र होता, तो हो गया एक ही, एक बीजपत्री। तो एंजियोस्पर्म अर्थात जिसमें फल का विकास होता, आवृत बीज दो प्रकार के होते हैं, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री, मोनोकाट एंड डाइकाट। तो मोनोकाट में आता है गेहूं, मक्का, धान, और डाइकाट में क्या आता है द्विबीजपत्री में? अरहर, चना, मटर, उर्द, मूंगफली, आम, पीपल, बरगद, ये सब किसमें आते हैं? द्विबीजपत्री में आते हैं।
जीवधारियों की जो उपरोक्त वर्गीकरण की पद्धति बताई गई है, उसमें उपरोक्त वर्गीकरण में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा को क्रिप्टोगैम कहते हैं। Cryptogams means plant without seed, जिसमें बीज का विकास नहीं होता, पुष्प नहीं बनता। और जिम्नोस्पर्म, अभी बच्चे पढ़ रहे थे, अनावृत बीजी और एंजियोस्पर्म, आवृत बीजी पौधों को फेनरोगैम में रखा गया है। फेनरोगैम मीन्स जिसमें पुष्प और बीज बनते हैं। तो जिनमें पुष्प और बीज बनते हैं उसको कहते हैं फेनरोगैम्स। तो ध्यान दीजिए कि पादप जगत में वे पौधे जिसमें पुष्प और बीज नहीं बनते, जैसे थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा है, इसको कहाँ रखा गया है? क्रिप्टोगैम्स में। पौधों का समूह क्या है? Plant without seed and flower, इसमें फल और ओ बीज, फल और पुष्प नहीं बनते, तो क्रिप्टोगैम्स हुआ। और जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म कहाँ रखा गया है? फेनरोगैम्स में। फेनरोगैम्स में क्या होता है? पुष्प, बीज और फल बनते हैं। प्लांट विथ सीड फेनरोगैम्स, इसमें क्या आता है? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म आता है। ये हो गया किसमें? फेनरोगैम्स में। प्लांट विथ सीड। एग्जाम में पूछा जाता है कि क्रिप्टोगैम्स और फेनरोगैम्स में क्या अंतर है। तो क्रिप्टोगैम्स में पुष्प, फल और बीज नहीं बनते, और फेनरोगैम्स में क्या होता है? पुष्प, फल और बीज बनते हैं। आगे देखिए, एनसीईआरटी के बुक में मुख्य रूप से पांच समूहों का वर्णन किया गया है। उसमें पहले नंबर पे है शैवाल। तो हम शैवाल के बारे में अध्ययन करेंगे। अभी बच्चे वर्गीकरण में पढ़ रहे थे कि शैवाल को थैलोफाइटा उपजगत में रखा गया था। तो थैलोफाइटा क्या चीज़ है? उसमें शैवालों को रखा गया है। देखिए शैवाल क्या होते हैं, सब बच्चों ने शैवाल के बारे में पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा। यहाँ पे थोड़ा दिखा दें।